बॉलिवूट के विलेन बन कर तो कभी कॉमेडियन या कभी हीरो के दोस्त के रूप में सभी को गुदगुदाने वाले शक्ति कपूर का आज जन दिन हैं। उन्होंने अपने दमदार अभिने के दम पर ही बॉलिवूट में लंबी पारी खिली है। तीन दशक से जाधा समय तक शक्ति कपूर ने फिल्मों में विलेन का किरधार बखुबी निभाया। विलेन से लेकर कॉमेडियन तक शक्ति कपूर के रोल को दर्शकों ने बखुबी पसंद किया। शक्ति कपूर ने बतोर विलेन पहली फिल्म दर्वाजा की थी जो देश की पहली खौफनाक फिल्म मानी गई। 1980 में प्रदर्शित फिल्म कुर्बानी में शक्ति कपूर को काफी सरहा गया और ये फिल्म ब्लॉग बस्टर साबित हुई। 1994 में प्रदर्शित सूपर हिट कॉमेडी फिल्म अंदाज अपनापना में शक्ति कपूर ने विलेन बन के कॉमेडी से दर्शकों का खूम मनुरंजन भी किया 1994 में प्रदर्शित फिल्म राजा बाबू के लिए शक्ती कपूर को Best Comedian के एवर्ड से सम्मानित किया गया शक्ती कपूर और Comedian कादर खान की जोड़ी को बड़े परदे पर काफी पसंद किया गया इसलिए दोनों ने एक साथ कई फिल्मों में कॉमेडियन और विलन का किरदार निभाया शक्ती कपू ने बॉलिवुड में लंबे समय तक नए और पुराने सभी तरह की कलाकारों के साथ काम किया कभी विलन तो कभी हीरो के दोस्त सभी किरदारों में शक्ति कपूर्ट फिट बैटते हैं फिल्म चाहे हेट हो या नहीं लेकिन उनके किरदार को हमिशा सरहा गया शक्ति कपूर की शुरुवाती फिल्मों में रॉकी हिम्मत वाला और हीरो ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छी कमाई की 2011 में शक्ति कपूर टीवी रियालिटी शो बिग बॉस फाइव में प्रतिभागी के रूप में दिखाई दिये शक्ति ने शिवांगी के साथ विभा किया और इनके दो बच्चे हैं सिधान्त कपूर और श्रधा कपूर श्रधा ने हाली में बॉलिवुड में कदम रखा है और इनकी पहली डेब्यू फिल्म आशिकी टू है Bureau Report, DLive News